हेलो काईज, वेलकम पूर्टेक यासर यूटीट चनल और गैस 2019 यहाँ पर अल्मोस कतम होने वाले डिसेंबर का महीना, सिर्फ एक हफता यहाँ पर तकरीबन रह चुका है, अब आने वाले जन्वरी का महीना जो के 2020 का मतलब आप बुछ सकते हैं, फस्स मंत रहने वाले और ब के मिलेंगे, सारी चीज़े बताने वाला हो, तो सी बात पर कर देने एक वीडियो को लाइक की वीडियो का लाइक टार्गेट रखता हम 2000 लैक्स का, एक होप का पर आप कर दोगे, सो गाइस चली वीडियो स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले स्मार्टफोन की बात करें, तो यह आता है, शौमी की दरफ से, रेड्मी के 30 आप सलको पता है, चाइना में अल्रडी लाँच हो चुका है, 4G वरियंट 5G वरियंट भी, और इंडिया में बताया चारा है, जन्वारी के एंड में आपको रेड्मी के 30 का 4G वरिय स्मार्टफोन रहने वाल है, चाइना में लाँच होता है, 16,000 की प्राइस पॉइंट पे, इंडिया में बताया जा रहा है, 18,000 रुपे के आसपास देखने को मिल सकता है, मैं परसनली यहाँ पर एड्मी के 30 का 4G वरियंट का इंडिया लाँच का वेट कर रहे हो, आप कर र महने में यह देखने को मिलेगा, अमलेट डिस्प्ले, कर्व डिस्प्ले, 108 मेगापिक्सल का कैमरा है, प्रसेसर थुड़ा मिडियम से है, लेकिन बाकी के जो सारी फीचर्स जबदस आपको देखने को मिलते हैं, इंडिया में कन्फर्म हो चुका, यह आपको जैनवरी के मह आसपास मिल रहा था, इंडिया में आप पकड़ के चल सकते होंगे, 30,000 के आसपास आपको देखने को मिलेगा, पर क्या मी नोट 10 का वेट कर रहे हैं नहीं कर रहे हो, जब बताना नीचे कमेंट्स में, इस नेक्स स्मार्टफोन के अगर हम बात करें इतना आता हैं सामसंग की तरफ से, सामसंग की A-Series के बारे में तो सभी को पता होगा, A50 जो सिरीज है, जब दस यहां पर इंडिया में इसका सेल रहता है, आफलाइन मार्कीट को स्मार्टफोन है, अब इसका सक्सेसर सामसंग गैलक्सी A51 जो है, इंडिया में बताया जारह है, जन्वरी के महिने में आपको देखने को मिलने वाले है, इसका जो की हालेटिंग फीचर है, आपको पंच होल डिस्प्ले मिलता है, नोट सीरीज की तरह, एस वेल यहां पर जो आपको कॉड कैमरे का बैक में सेट अप मिलता है, 48 मेपिक्सल कैमरे के साथ में, तो काफी जिवरतस यहां पर यह स्मार्टफोन रहने वाले है, इंडिया प्राइस पॉंट के अगर हम बात करें तो बताया जारहे, 22,000 से लेके 23,000 के बीच में देखने को मिलने वाले है, तो यह प्राइस पॉंट पर गर इंडिया में आएगा, ओफलाइन सेग्मेंट में आता है, तो बहुत सारे लोग कुछ प्राइस पॉंट पर लाँच करता है, बाकि आप यह फोन को लेके एक्साइड़ हो या नहीं हो, मुझे बताना नीचे कमेंट्स में, गाइस नेक्स स्मार्टफोन के अगर हम बात करें तो आता है, रियल्मी की तरफ से 5G स्मार्टफोन, रियल्मी X50 5G, जो कि अभी कुछ ही दिनों में चाइना में लाँच होने वाल है, टीजर आना अल्रटफोन यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है, लेकिन आपको बता दूए, इंडिया में बताया जा रहा है, जनवारी के एंड में देखने को मिल सकता है, लेकिन इंडिया में 5G वरियंट देखने को नही और बहुत ही कमाल के फीचर जो है, आपको डूल पंच होल डिस्प्ले वगरा है, अमोलेट डिस्प्ले वगरा आप देखने को मिलेगा, अब देखते हैं X50 क्या कुछ कमाल करता है, वैसे कुछी दिन में चाइना में लाँच होगा, तो स्पेक्स तो हम सारे को पताई चली ही सकता, तो Realme की तरफ से यहाँ पर जो अभी प्रिविस लाँज होता, Realme X2 का, तो मादो सेट जो के इनके CEO ने, उन्होंने यहाँ पर बताया था कि मीट यू इन जैनवरी, तो जैनवरी में कुछ ना कुछ यहाँ पर यह लाँच करने वाले, और यहाँ यहाँ पर यह भ वगर आया है, तो 7000 के अंदर की प्राइस पॉइंट रही, अगर यू टू आएगा तो आपको 10,000 यह उसके अंदर की प्राइस पॉइंट पर देखने को मिलेगा, तो डेफिनेटली यू स्रीज जो यह सेलफी सेंट्रिक स्मार्टफोन आप सभी को पता है, और सी स्रीज बजेट सेग्मेंट के लिए है, तो दोनों में से एक नएक स्मार्टफोन आपको डेफिनेटली कनफर्म इंडिया में देखने को मिलेगा जनवरी के महिने में, तो कैस्ट अब जो मैं आपको स्मार्टफोन बताने वालों, इसका वेट करके मैं खुद यहां पर ठग चुक लेकिन आप कनफर्म निउस यह है, कि जनवरी के महिने में जो आपको ओनर 9X इंडिया में देखने को मिलने वाला है, और पता नहीं अब यह किरीन 710 के साथ में आएगा, यह 810 के साथ में आएगा, आज की रेट में क्योंकि कॉम्पटिशन बहुत बढ़ चुका है, तो 810 के साथ में आजाए, तो मज़ा ही आजाएगा, बेजल ले स्क्रीन है, पॉप अप सेलफी कैमरा है, ओल इन ओल, काफी जबदा स्मार्टफोन है, अब 15,000 की रेंज में आपको इंडिया में देखने को मिलेगा, अब देखते हैं यहाँ पर ओनर वाले क्या कुछ कमाल करें, भाग क्या आप ओनर 9X का वेट कब से कर रहे हो, जब बताना नीचे कमेंट्स में, गईस नेक्स स्मार्टफोन के गरम बात करें, तो यह आप मिसे बहुत सारे लोग इसके रिगार्डिंग मुझसे कोशन बुछते हैं, पही ओपो K5 इंडिया में कब आएगा, कौन सी फराग है, डिस्प्ले हो अगरा से में, तो X2 का आप बोल सकते हो, जड़वा भाई आप इसे बोल सकते हो, यहाँ पर आपको OPPO ब्रेंडिंग के साथ में दिया जाएगा, प्राइस पॉइंट के अगर हम बात करें, तो Realme X2 आपको 17,000 में मिल रहा है, तो OPPO का स्मार्ट पॉइंट पर आपको यह इंडिया में जनवरी के महने में दिखने को मिलेगा, तो आपको स्मार्ट फोन के बात करें, तो OPPO के भाई, वीवो की तरफ से आने वाले है, वीवो S1 के बारे में तो आप सभी को पता होगा, स्पेशली जो ऑफलाइन मार्किट में आपको धमा रने वाले है, यहाँ पर आपको स्नाप डेकन का 665 वे, सूपर अमलेट का आपको वाटर टॉप नौच वाले डिस्प्ले मिल जाते है, साड़े-4000 एमेच की बैटरी वगरा है, और 48 मेपिक्सल का कैमरा, और फ्रेंट सेसिंग कैमरा 32 मेपिक्सल का है, और इन ओल, अच्छ अब जो मैं स्मार्टफोन के बारे में बताने वाला है, मतलब पुरी दुनिया यहाँ पर यह फोन का वेट करिए, पोको एफ़न आया था, 2018 में काफी जबदर स्मार्टफोन था, पुरा 2019 निकल गया, हम सब सोच रहे था, अब आएगा, अब आएगा, पोको एफटू आए अब जैनवरी में आएगा, या कोई और मन्त में आएगा, मुझे पता नहीं, लेकिन जैनवरी के महीने में भी आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि नया साले, नहीं शुरुवात है, तो में भी पोको यहाँ पर जैनवरी के महीने में धमागा करते हैं, और यार चाना मे में लाँच होगा, वो पोको सीरीस का चानल से जादा इंडिया में डिमांड है, तुम्हें भी इंडिया में पहले लाँच करते हैं, ऐसा हो सकता है, लेकिन पोको की जो न्यूज है, वो अभी अभी कन्फरम नहीं है, हो सकता है, इसलिए मैं सुचा है कि आप लोग के साथ में शेर कर दू, तो यह थी मेरी आपर टॉप 10 अपकमिंग स्मार्टफोन जो के जैनुवरी 2020 में देखने को मिलेगा, उसकी लिस्क, पर क्या मुश्य कमट सेक्शन ये बताना, जितने में मिने आपको स्मार्टफोन बताया, इसमें साब कौन से फोन का वेट करे हो, यह लि करें, शेर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, मिलता है उसके लिए किसी वीडियो में, जब तक के लिए, थैंक यू